हालो एब्रिवन माइसेल्फ अंशुवान गर्ग आपका आपकी के यूट्यूब चैनल आई इंडिया केड़ी में स्वागत है सबसे पहले आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जो 999 रुप पर मन्त का मैंने 31 माई तक का आप लोगों से कमिट किया था उस सीरीज को खतम गर दिया गया है जो इसकीम थी वो विलकुल खतम हो चुकी है आप सीधा सीधा 399 रुपेय जो फीस अभी सबसे बड़ी चीज इस बीडियो से जुड़ने का एक जो आप लोगों के लिए मैंने प्रतेक संडे के लिए जो टेस सेरीज सुरू की थी तो आज सेकेंड टेस्ट पेपर अपलोड कर दिया गया है पहले टेस्ट पेपर का आज आपके सामने क्या आने वाला है साथ ही साथ बीडियो कमपेरिजन का एक मैंने सिनेरियो दिया था आपको तो video comparison के scenario में चर्चा कर लेते हैं यहाँ पर actually मैंने कुछ ऐसी copy नहीं है देखिए बाकी जो कुछ है आप लोग टेलिग्राम से अगर जुड़े होंगे तो उनको बहतर ये चीज़े पता होंगे कि मैंने सब कुछ वहाँ पर update किया हुआ है तेक है लगबग अपनी test series में जो मेरा target था वो पूरा आप लोगोंने achieve करवाया आप लोगों का प्यार बखू भी मिला और कुछ दिनों बाद ही हो सकता है कि एक सब्ता या दो सब्ता बाद registration हो सकता है आज या कल से मैं फिर से open कर दूँ second platform आप लोगों के लिए सुरू कर रहा हूँ test series के लिए तो आप लोग उससे join हो सकते है ठीक है firstly प्रष्ट भूमी को बहतर कैसे लिखा जा सकता है प्रष्ट भूमी या निसकर्स है जो अपन बोलते हैं जैसे आप प्रिस्थाबना भी बोलते हैं इसको बहतर कैसे लिखा जा सकता है तो मैंने अपने notes ना देती हुए अपना model answer ना देती हुए वो तो मेरा आएगा ही live video के माध्यम से student की copy से आप लोगों को इस चीज से अबगत कराना मैंने उच्छत समझा और इसी को लेते हुए student की copy आप लोगों के सामने ला रहा हूँ लगबग 3-4 copy है देखिए इसमें number का कोई topper और कौन कम होता है ये मैं आपको आप साम को like में बताऊंगा क्योंकि मेरे पास जैसे comment भी आया है कि sir toppers की copy क्या open होगी देखिए कौन toppers है क्यों नहीं है उसका एक reason है ठीक है तो वो चीज़ें अपन साम को discuss करेंगे लेकिन उससे पहले अपन और बेंतर अपना representation कैसे कर सकते हैं तो अगर किसी की copy से अपन को सीखने मिला तो वो चीज अपनों से मैं आप लोगों से नहीं जोड़ पा रहा था इस यही reason था कि कोई चीज़ सुरू करना तो आसान होती है लेकिन एक platform के साथ उसको बखुवी पूरी करना एक task होता है तो वो पूरा करना चाहरा हूँ और उसी को लेते-लेते मैंने एक और आप लोगों का प्यार इतना ज्यादा मिल रहा है कि उस चीज़ को मैंने दूसरा platform भी create करने का सोचा है जो लगबग 21 जून के आसपास से आपका सुरू किया जाएगा 21 जून संडे है क्या एक बार मैं देख लेता हूँ जी बिलकुल 21 जून के आसपास से वो scenario सुरू किया जाएगा यानि Men's Online Test Series Part पहला पार्ट आप लोगों के सामने था सेकेंड पार्ट और इसमें सबसे बड़ी चीज में एक बात और बता देने हैं तो question repeat जो आप लोग यह सोचें कि भाई सब एक सार question ऐसा तो नहीं है कि जो आपने पहले paper दिया वही रहेगा जी नहीं तो यह चीज जरूर रहाद र जो online copy check का मैं आप लोगों को बोल रहा था उसमें मैंने पूरा feel कराने की कोसिस किया कि आपको व्यक्तिकत रूप से यह feel हो कि मैं offline copy check हो रही सर मेरे सामने copy bet के check कर रहे हैं ठीक है और जो बारीकिया है जो कमिया बारीकिया पता चलती है कमिया वो मैंने यहीं पर आपको cover up क पर आने की कोसिस की गई है ठीक है तो चलते हैं सीरे copy की तरफ तो वहां से आप एक एक चीज़ सवा सकते हैं और वीडियो को अंतर तक जरूर देखें क्योंकि मेरी copy नहीं है किसी student की copy है नाम मैं किसी का open नहीं करूंगा टेलिग्राम चैनल पर मैंने सब कुछ दे रखा है वहां पर मैंने बकायदा scenario जारी किया है top 5 student के number भी है बकायदा 3 number 6 number 15 number के question और उसके number भी अलग-अलग किये गए तो जित्ती transparency हो सकती है सर उत्ती transparency मैंने रखने का प्रयास किया है और फीस भी बता दूँ सर 970 रुपे पहले भी student के लिए रखी गई थी तो बहुत बड़ा एक offer भी था और एक opportunity भी थी क्योंकि इस test series में मैंने खासियत एक देखी है कि जितने लोग भी जुड़े है सब कहीं न कहीं एक दो बार मेंस दे चुके हैं और उनके द्वारा इसका review मुझे positive मिला और उन्होंने कहा नहीं सर आपको दूसरा सुरू करना चाहिए platform जिससे औ आप लोगों के सामने है मैंने क्या बोला मेहनत आपकी रास्ता मेरा तो मैं आप लोगों को दे रहा हूँ कि जहां आप भटक रहे हैं और उस चीज से आप properly एक मार्ग में आके काम कर सकें ठीक है चलिए तो सीधे copy की तरफ चलते हैं तो वहाँ से आप लोग एक टीज समझ सकते हैं देखिए ऐसा जरूजी नहीं है कि सभी प्रश्ट भूमी अच्छी है लेकिन courses की गई है कि अगर बच्चे ने copy अच्छी लिखी है तो मैं उस प्रश्ट भूमी आप लोगों के सामने लाऊं कि इससे अपन क्या सीख ले सकते हैं तो ऐसे चार से पाच copy है जहांसे मैं आप लोगों को इस चीज से अफगत कराऊंगा किसी की copy में writing skill अच्छी है तो मैं वहापे भी वो update दूँगा किसी की में प्रश्ट भूमी अच्छी है तो वो मैंने आपको update दिया किसी की copy में structure अच्छे है तो वहाँ से update दिया तो ऐसा नहीं है कि आप यह सोचे कि एक copy से आप सब को सीख सकते हैं तो दो से तीन चार copy मैंने ऐसा चूस किया है लगबग 30-30 बच्चों की copy हो मैं से तो उसके अनुसार आप लोग अपना cover up कर सकते हैं कि और चीज अपने आपको बहतर प्रयास कर सकते हैं ठीक है और सबसे मेरा एक request है जो मेरे mens के छात्र हैं कि बहिए second means में मंगल बार के बाद कोई excuse नहीं चलेगा strictly rule follow रहेंगे तो रहेंगे और copy अगर साफ नहीं आएंगी तो साफ instruction है मैं copy चेक नहीं करूँगा जमा हो जाए होती रहे चाहा मंगल बार के पहले आए चाहा बाद में आए तो कि अगर साफ copy नहीं होती इस बार तो मै नहीं कर रहें इतना जो आपको flexible timing दी गई है sir कहीं नहीं मिलती है आपका 10 बज़े paper दिया एक बज़े चाहिए तो चाहिए लेकन यहां पे आप लोगों को 10 समय दिया गया है तो इस चीज से थोड़ी सा आप बखूभी रहें और इस चीज को अपने दिमाग में दिल में टाइमिंग बैसे तो आप देड़ा घंटे में लिखी लिए होंगे तो मुझे विश्वास है और दूसरा चीज नाम यह दो चीजा लिख दीजे क्योंकि जब एक साथ copy होती है तो फूर थोड़ी सा दिक्कत होती है चलिए बात करते हैं सबसे पहले तीन नंबर के question की question की ना भाई एक बात बोलूँगा यह जो पीछे का जो इस पेस आप देख रहे हो ना यह कोसिस करो कि जब आप आगे से वो sequence लेते हो तो यह चीज होना बहुत जरूँजी है copy में एक तारतम बतागर है तो बहुत बहतरी नंबर अपन खीश सकते हैं यह तो मैं देखो आधा page देख रहा हूँ अभी जैसे मैं जूम करके देख रहा हूँ तो आधे page में मैं आधा page देख पा हूँ लेकिन वहाँ पे जब copy चेक होती तो वह ऐसे होती है यह exactly copy है आपक और फिर यहां से यहां से तो कोसिस करूँ कियागा जैसे एक लाइन में हमने heading भी डाल दी तो दूसरा अगर आप यहां से सुरू करें तो अगली भी heading यहां से है तो एक जो scenario आए न वो proper लगेगा ठीक है यह कोसिस कीजिए चलिए इनकी रचना रिश्यों के द्वारा में की गई थी very good दीवाने इस्तियाक इसकी स्थापना फुरुसरा तुगलग द्वारा कराई गए यह pension विवाग था ठीक है CU की यह चीनी यात्री हिंसांग की रचना है जिसमें हर सके समय की सामाजिक राजनितिक आर्थिक इस्तिति का पता चलता है हिंस्यांग ठीक है माउंट अबु कायूद 1170 में very good लेकिन यह नंबर आप सही से बनाए क्योंकि यही सबसबड़ी गल्टी होती 1118 समझ लिया जाएगा नंबरिंग आप सही से बनाए थोड़ी सा मुहम्मद गौरी और गुजरात के सासक मुला जोती के मद्दूध इसमें मुहम्मद गौरी की पराजाईवड़ी है ठीक है कोई दिक्कत नहीं बाल्टेयर यह फ्रांस की करांती का एक दार्सनिक था जिसने वहाँ चर्च में ब्याप्त अब यह आप पड़ोई है ब्रश्टाचार को ओजागर किया और परलूक के स्थान पर इह लोक पर बल दिया आपने एफ और जी पॉइंट छोड़ दिया एफ छोड़ दिया एफ क्या था अलपत गीन अलपत गीन छोड़ दिया भाई यह चीज गलती अपन को छोड़ना कुछ भी नहीं है जनरल कर्टेगरी अपन को छोड़ना कुछ भी नहीं है Erasmus ये अपनो जागरन कालिंग बिचारक था जिसने ईश्वर के स्थन पर मानो के केंद्रियता को बल दिया अब देखो ये सब्द पकड़ो भाई अपन बुरा मत माना राहूल मैं अपना समझ के बोल रहा हूँ मैं किसी पर्टिकुलर किसी को ये चीज़ नहीं बोलूँगा लेकिन आपको ये चीज़ इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप जेनरल केटेगरी से बलॉंग करते हैं अपन भाई SC, ST तो है नहीं कि कुछ भी लिख दिया नंबर मिल जाएगा ये जो टर्मिलोजी है ना तीन नंबर में आपका बहुत एफेक्ट करती है तो इस चीज़ को थोड़ी सा ध्यान रखी है लिखा अच्छा है, no doubt नंबर काटने की एक्छा ही नहीं हो रही तो इसलिए नहीं कि दोस्त लेकिन लिखा जो तारतम्बता है ना बहुत साही है, जो कमिया है वो दूर करनी है बाकी लिखने का तरीका तो आप बहतर समझ रहे हैं अंगुत्तर ने काया ये बहुत धर्म से संबन्दे थे जिसकी रचना आनंद ने की इसमें बहुत धर्म के दार्सनिक पक्चों के साथ सोला महाजनपदों का भी उलेक मिलता है पैरिस सांथी संबना ने है संबना 1919 में प्रिथम बिश्यूद्ध के परशात पैरिस में हुआ जिसमें बिजई देशों ने पराजित देशों पर कुछ संधियां आरुपित की जिसकी परिणाम दुती बिश्यूद्ध में देखा डेट का मेंशन और होता तो ज़्यादा चरता साथ जन्बरी के असपा से जून के असपा सीचिर हुई है तो ये चीज थोड़ी सा और देख लेना मॉन्टेस्क्यू ये फ्रांस का दार्सनिक बिचारक था बिश्यादा इस ने सासन के सुचान चालन हेतू विधाई का कारपाल का नयपाल का के प्रतक्रन की बात कही इसकी पुस्तक भी साइथ कोई थी वो भी यह आपा लिख सकते थे चोहान वंस इस वंस की इस थापना बासुदेव भारत का नैपूलियन किसी के द्वारा कहा गया इसलिए आपने डबल उद्रण चिनन लगाया इसके सेन अभिहानों की जनकारी हरी सेन बिल्कोल वेरी गुड इलाबाद असुक का इस्थम अभी लेक है जहां से बहुत धर्मिके विश्णों की जनकारी मिलती है और कुछ लिखा किया इसमें नहीं थोड़ी सा दूर आए है चलिया तुरकान ये चहलगानी यह एक चालीस अमीरों का चालीस अमीरों का दल था जिसे इल्तुत में इस द्वारा अपने राजनीतिक हितों को साधने हितो बनाया गया था आगे जाकर बलबन द्वारा गोट जलिया जलिया लग रहा है जलिया यह एक प्रकार का कर है जैसे गहर मुसल्मानों से मुसल्मानों के छितर में रहने में तुब असूल लगाता था इसे फिरोजसाय तुगलक द्वारा लगाया गया था ये चीज़ समझिएगा ब्रहाममणपल लगाया गया था लेकिन इसके पहले भी लगाया गया किस ने खतम किया ये भी आप यहाँ पर mention कर सकते थे चलिए नमबर देख लें आपके किते हुए overall तीन नमबर में अधाय धाय पांच आठ नोदस ग्यारा वारते राच चुदा 15 16 17 18 19 20 21 23 24 26 27 28 29 30 33 33 और दो 38 नमबर आपके यहाँ पर 38 नमबर है और आपने एक question छोड़ा है अलपत गीन ठीक है मुझे clarity देते जाएगा मैसेज कर दीएगा कि बिलकुल सही क्योंकि यह चार्ट में update होगी ठीक है तीन नमबर में आपके 38 नमबर है एक question आपने miss किया चलिए next question की तरफ चलते ह बखाया प्राष्ट êtesë वोमियों निस्कर्स थोड़ी नहीं होगा डाड़ा बहुत साही अच्छा लिखा आई है कि बहुत दोंने लोग slag आपाली तिया ब्हुत दिना लोग slag पाली मॉपदेश दिया नहीं पर दिए आपनी ब्हासा नहीं लेखनी है चलिए ये चीज़ तब समझ में नहीं आती है, अपन लिखते हैं, तब अपन को वो चीज़ पता चलती है, बाद में जब चेक होती है, ठीक है, तो पाली में उपदेश दिया, जिसने जनसारण को आकरसित किया, बहुत धर्में जटिलदार से निक बाद भी बाद नहीं थे, बलकि म आधा बाद अलग दिखना चाहिए, आप उसी में नीचे से ले लेते हो ना तो वो दिखता नहीं है, बहुत धर्म की कालपनाली गणत तंत्रात्मक थी, अता बहुत संगों के प्रती जनता का जुड़ा हुआ, एक गलती राहुल मैं यहां पर कहूंगा, लिखा अच्छा ह नंबर बिलकुल आपको मिलेंगे, लेकिन एक डाउट जो मेरे दिमाग में हमेशा रहता हूँ, मैं हमेशा इस पर फोकस करता हूँ, यह जो पांच पॉइंट लिखे है ना, कोसिस करो कि छे लिखो, या तो छे पॉइंट लिखो, या बारा पॉइंट लिखो, होता क्या है कि माइनसेट की प्रकति के हिसाब से अगर बात की जा, जब आप पांच पॉइंट लिखते हैं, तो वो प्रतिक के क्या करता है, आधा नंबर माल लेता है, और एक नंबर यहाँ से गाया भी हो जाता है, उसकी ऐसा माइनसेट प्रबत्ती है, तो कोसिस करो, यह मैंने हर कॉ कॉपी भी देखी है, वहाँ भी मैंने यह देखा, बारा पॉइंट में वो, अब जैसे आपने आठ पॉइंट लेके दिये, ठीक है, तो वो क्या करेगा, आपके आधे-ाधे पॉइंट माल लेगा, चार नंबर माल लेगा, और एक दो नंबर आपके प्रष्ट मुवियों इसकर सकते हैं, तो यह गलती मत करो, यह कोसिस करो कि अपन और बहतर कर सकते हैं, रजिया के पतन की बात कहीं तो रजिया सुल्तान दिल्ली सल्तनत की प्रथम महिला सासकाती, जिसे उसकी योगता, बुद्धी मत्ता के अधार पर इलतुतमिश द्वार उत्रदिकारी बनाय है, तो भाई यहाँ पर क्या आएगा, क्या आएगा, खुद बताओ मुझे, मैं तुमसे नहीं बोलूँगा, तो बुना मत मानना भाई, लेकिन यहाँ पर क्या आएगा, उद्रण चिन आएगा, कि किसी के द्वारा आप कथन ले रहे हैं, तो हमेशा याद रखना चिन आत है, यह छोटी-छोटी बंश्टे के लेकिन बिलंडर कर देती हैं, ठीक है, मैं नमबर नहीं काटूँगा अभी किसी के, अभी किसी के नमबर नहीं काटे हैं, भी सब फिरिली सब को एक पहले positivity मिलने चाहिए, कि हाँ हम कर सकते हैं, जहाँ कटने हैं, वहाँ विलकुल कटे हैं, ठीक है, लिखा अच्छा है, मुस्लिम धर्म में सत्ता का संचालन पुर्सो दोरा किया जाता है, अता महीला के साथ मुस्लिम परिवार से जुड़ाओ भी एक अलन कारण था, जब रजिया अमीरों का धर्म गुर्यों को आदेश देती, तब उसे अपना अपमान मानते अता उसके बुर्द शड़यंत को बड़ाबा मिला, रजिया को याकूत से प्रेम था, जिससे कई शासक याकूत वा रजिया के सत्त्रू बन गए थे, और इसी के चलते याकूत वा रजिया के कैथल में हत्या कर दी गई, अच्छा एक बार रहूल देखना यह चीज, कि या आप कथा नीचे लिखते ना तो और इंप्रेसिव लगता, ठीक है, चलिए, नमबर मैं सीधे-सीधे लेते चलता हूँ, 38 हो गयते वहाँ पे, 38 नमबर, देन 42, और आपका 45 and half, चलिए, अगला हमपी की बात करें, हमपी बज़ेने का सामराज की राजदा नहीं थी, जिसकी अपने हरियारों वक्का नामप दो भाईयों नकीती हमपी की बेसेस्ता हैं, हमपी से होका तुंकुबद्र नहीं निकलती है, जिसका लगया चेतर करसी की दृष्टी सा देक उपजा हुए, हमपी में कलाव सास्कृति का भी परसार हुआ, जिसके तैत कला के चेतर में अपने हरियारों की रचना की तो वहीं महलों की दीवारों पर की गई चितरकारी का वर्णन भी प्रसंसनी है, ये पैराग्राफ ही आपका सब कुछ किया गया, हमपी में सल्तनात सास्कों के बेप्रीत हिंदूओं के मंदर प्रणोख है, जो दिर्वन से अली का प्रतिनीद अच्छा लेखा है ये तो 50 नंबर हो गया अपके, चल ये, बात की गई है, भारत प्रारम में से ही क्रसी प्रणान रहा है, यहां सास्कों ने अपने राजस्व में ब्रदी एतु लगान का ही साहरा लिया है, प्रंतु जब शास्कों की लगान से पूर्ती नहीं हुई, देखते हैं, देखते, जो निमने परकार से, जजिया का जकात कर, खम्स, खराच, उस्र, ठीक है, जजिया, इदे के एक दो परकार से भी हो सकते थे कि एक जो सामाजिक कर लगते हैं, सामाज पर कर लगते हैं, या ये कह सकते थे कि आर्थिक द्रश्टी से कर और धार में कर एक प्रकार से अपन वो चार्ट भी देख सकते थे एक छातरने कॉपी में लिखा अच्छा लगा वो फॉर्मिट मैं बताऊंगा याकर गैर मुसल्मानों से मुसलिम छित्र में रहने एतु लिया जाता था जकात कर याकर मुसलिम से लिया जाता था जो कि एक प्रकार का अनिवार अधार में करता कितना था अपने पृतिसप तो लिखा ही नहीं कितना था ऐसे नहीं लिखना कम से लूट का धन्ता जैसे सासक पूरु निरधारित मात्र के थे उन सेन्यकों को जो लूट में सामिलते बाणते थे याद रखना है कौपी दोनों की अलग लिखी जाती है पीएससी में कितना था भाया ये पूछेगा खराज भूराजस था जो हिंदू किसानों से बसूला जाता था उसरों मुस्लिमों से बसूला जाने वाला बिल्कुल सही लिखा है लेकिन जो मैंने गलती पकड़ी वह चीज पकड़ो पचास वबावन इह क्या लिखा है फ्रांस की करांती के सामाजे करण फ्रांस की करांती 179 यूरोप की एक महातपूर करांती थी ये बर्ग कर से मुकते था और तिर्थी इस्टेट बहुत अच्छा। इसके तहीं सामनतवा अदिकारी थे जो पादरी को संद्रक्षन देते थे। ये भी कर से मुकते थे नो डाउट ये format आपको बहुत बहतरीन काम देगा 57 नमबर आपके होगा है बहुत अच्छा काम कर रहे है आप मगत समराज के उद्या के कारण हाँ दूसरा कोश्चन आपने चुना है मगत समराज के उद्या के कारण चलिए यह कोसिस करना गिलेवार से एक बार और देखना यह चेतर में नदियों के परियाप्त तसी जिसके करण एक और मिर्दा उपजाओ हुई तो वही अधिक करसी से अन्न का अधिसेस हुआ ठीक है पहाड़ीवा नदियों, ये सेंटैंस थोड़ी से लग रहा हा भही अधिक करसी से अन्न का अधिसेस हुआ ठीक है पहाड़ीवा नदियों से घेरे रहने कारण यहां की राजनियादि तो राजज़ानी को यह वहाँ के छित्र को सेंटेंस तुम सही लेकिन जो स्ट्रक्चर है । उस्ट्रक्चर प्रोपर करो अगर नंबर तुम्हें और बहतर चाहिए नहां आपई को GOAT याई दो क्याक्तार लेकों पॉइन यहें से लिख दैजनी सुछे पोरट्ट है मनहा इस्तिती की बात हो रही है, मनो इस्तिती की और एक फॉर्मिट तुम यहां से लिख रहा है, खुद देखो, मैं वो चीज कर रहा हूँ, यह देखो तो, यह चीज नहीं है, अगर कोसेश करो कि यहीं से स्ट्रक्चर बनाओ, ठीक है, लेखा अच्छा है, नोग राउट, जनसंग्या ब्रद्धी, सरम की उपलब दोता बड़ी, अब गयर करसी कार्णियों, सरमिक संग लंगन हुए, तथा विसाल, सेना, निर्मतु, सेना में सभी बर्ग की लोग मौजूद थे, जिसमें सामाजी गती जिलता बड़ी, तो साथ ही सासक बर्ग, बिंदु सारा रा प्रसासनिक सुदार तुम इतना सटीक लगा है इसका अंसर, और इसमें एक चीज़ और डाल देते, कि आम जनता जो थी, उसके लिए भी कुछ ना कुछ उसने, क्या कराए, विभागों की स्थापना कराए, क्रसक विभाग भी इस समय बन गया था, जो आपका MBT ने बनवाय था, लेकिन इससे चलते हैं अगली तरह, राष्ट संग के सफलताए कारण, प्रतम विश्विद्य के पश्चात, बिजट राष्ट राष्ट ने पराजट राष्ट के साथ, जो बरसाए की अपमानी संदीक की थी, उसके प्रतियुत्तर को रोकने ही तु राष्ट संग का निर्मार विश्व तो प्रतिकरियाबादी वलसाली हुई, ताकते हैं और राष्ट संग की अंदेखी हुई, राष्ट संग ने सार्भ भॉमिक्ता का भी अभाव था जिसके तैत अमीर का सुएक्षा से सामिल नहीं हुआ, तो वही रजमरी वर रूस इसमें सामिल नहीं थे, राष्ट संग के बिलकुल सही लिखा है, ल recalled निस्कर्स हमें कुछ तो लिखते हैं, और ये तुमने लिखा सही है, लेकिन निस्कर्स था हमें कुछ लिखना था, ठीक है, नमबनी काते हैं लिखा सही है, क्योंकि अकवर की राचपूत नीती, सुलह कुल वाला कोश्चन आपने अटेंड किया क्योंकि इसमें देहसाला बंदोबस्त वाला भी था तो भारती त्यास में अकवर एक कुसल सासक शाबित होता है जिसकी सभी नीतियां उसके प्रसासन को गती देती है इसके तहित अकवर ने सभी धर्मों को समझा इसलाम का एककिशवरवाद हिंदु बज्जहन का अहिंचाबादी सामिल था विखेसतनाय सभी एक पतनी ब्रत का पलं करे जीवन में अहिंचाब को अपना सभी धर्मों के ब्रति-ोदार हों सहटू है क्या लेका व्यक्ति अपनी मृत्यू के पश्षात को भोज अपने जीवन काल में दे इसमें ये होगा कि जो व्यक्ति है अपनी मृत्यू के पश्षात के भोज को अपनी मृत्यू अपने जीवन काल में दे को नहीं आएगा इस प्रकार देखा जा सकता है कि अकवर से मिलना लेवा कुल कि नीथी सब सहल ने बल्किस अगला कुशन्ह आपने लिखा थै कि उत्तरवेद्थिक का का परिवर्ती रूप उत्रवेटिक काल के रूप में जाना जैता है जिसका समय 1000 इसा पूर समय नेटी है क्वेशन अगर पढ़ा होता तो राजने oph adelante भए तो समाज की बाती नहीं कर नेती है ठीक है आपसे राजने ते कालchnो तो question आपके इस मही नमबर रहेंगे, चलिए, एक question आपने छोड़ दिया है, गंधार कला मतुरा कला, ठीक है, तो overall आपके नमबर किते आ रहे हैं, 73 and half, यहां तक हो रहे हैं, और आपने एक question गंधार कला मतुरा कला का छोड़ दिया, एक आपका गलत हो गया, 73 and half हो रहे हैं, यानि 38 नमबर में से अगर इसको माइनस किया जाए, 33 नमबर, sorry, 33 माइनस 38, तो लगबख 35 नमबर आपके इस में gain हो गया है, ठीक है, चलते हैं, अगले की तरफ, तीन नमबर में आपने अटेंट की हैं, question सबसे पहला question आपने अटेंट की है, गुप्तकाल को सोनकाल क्यों कहा जाता है, भारती इतियास में गुप्तकाल ही कैसा समय है, जब भारत में कला संस्कृती का इस्थापत कला अपने चरम पर थी, जिसके आधार पर इतियास करन ग गुप्तकाल को सुनकाल की संगया देदी, गुप्तकाल सुनकाल था, इसके निमनातों पर देखा जा सकता है, गुप्तकाल में भासा है, अपने शाहित्य का पर IRA onda पने पर इकास हुआ इसकाल में नारत परासर कात्यायन बबरिश्पति समृती साहित्य की रचना भी, जो की आस्मान के नीचे भी जंग रहे थे तो वहीं आरवट जैसे गड़िता गड़ित को जोतिस से अलग का रेक्सोतंतर बिसाय बनाते हैं और आरवट्टी हम सिद्धान देते हैं इसी प्रकार ब्रमगुप्त द्वारा गुरत्वा कर्शन का सिद्धान भी दिया गया इस की सिख ख़कों को ख्याती विष्वेग ख्याती इसी परकार इस्ताबत के चितÓ मंदरों का पूणविकास नहीं देखता है जहां मंदरों में सिखर बनाना प्राणम होने लगे इससे पहले मंदरों की छट सपाथ होती की तो दठाणा दस उतार मंदर लिखा बहुत सही है लेकिन कोशिस करो कि यह धाई पेस तक जाए क्योंकि लाश्ट में निसकर्स लिखना जरूजी है निसकर्स नहीं लिखा तुमने गुप्तकाल को सौनकाल क्यों कहा जाता है तो निसकर्स होना जरूजी है ठीक है जैसे प्रश्ट भूमी लेखा है तो निस्कर्स होना भी जरू जी लेखा अच्छा है लेकिन कोसिस करो कि इसमें अपन और बहतर कर सकते हैं आपके नंबर हो गए हैं चोहतर और अच्छे और आठ ब्यासी चलते हैं अगली की तरफ अध्यो करांती दूसरा कोशियर आपने लेखा है अध्यो करांती उत्पादन के साधनों और परिवर्टन को दर्सा आती है जिसके ते तो अत्पादन मानों का इस्थान मसीनों ने ले बड़ाओद्यो करांती ने सिरम कभे शिशी करण किया जिससे कायर प्रदिज में बिसेस्ता यही और आब उत्पादन की उडवत्ता बेहतर हुई करांती के चलते कारकरना प्रनाली सहरी चित्रों में तदेग बिकसित हुई जिससे नगरी करण की बिकास को बढ़ावा मिल परिवार शहरों में आने लगे बड़ते नगरी करण को सहरी करणने से तीक है स्रम के लेकर राष्टी वंतराष्टी इस तर पर नियम बनने लगे जो सरम को किस रुक्षापर बल देते थे जो बरग शहरों में कारकर ने पहुंचा आगे चल कर दो है मध्द्यम बरग कि र कि राजनीतिक प्रवणाम इस क्रांती से लाव कि अभधाना वड़ी जिससे करकी अधिक प्राप्ति हुई और याता है संचार के साथ नों का विकास हुआ क्रांती ने जब मध्य बर्गों को उच्चित तो वह है अब राजनीती में भी रूची ने लगा और राजनीती में मध्यम बर्गा प्रवेश दिखाएने लगा जब सर्मिकों के स्थिदी देनी हुई तो उनकी आवाज उठाने सामाजवादी बिचारधारा का विकास हुआ समाजवादी बिचारधारा के करम में पूझी बादी बिचारधारा विवोगोई जिसने दूती विश्व युद्ध के बाद विश्व को सांथ सीत युद्ध में धकेल दिया जिस पश्ट है कि अद्धय उकरांती ने समाज को एक नई ढाचे में ढाला जिसका प्रवाव बर्तवान में भी निरंतर करती सील दिखाई पड़ता है वेरी गोट आपके नंबर कित्ते हो गये थे 82 यहां पर आपका स्कोर होता है 92 अगला कुश्चन है एक सेकेंड पिरते एक नई यूग की शुरुआ जब किसी भीषणत राज़ती से होती तो विश्विद्ध के बारे में अपने लिखा है ठीक है तो वह मानव सब्वता के पतन को ही सुचित करता है विश्विशत अब्दी के प्रार्म में विश्व ने 1914 में विश्विद्ध की शुरु यूद्ध कोई तातकालिक नहीं था अपितु इसकी प्रष्ट भूमी पहले से निर्मित हो रही है जिसे हम निम्ड बिंदू में देखते हैं गुप्त संधिया होना सामराजवादी पिरतीस परदा उग्र राष्ट बाद आतर राष्टिय संगटन कावाव समाचर पत्रों की भूमी का तातकालिक कारण जर्मानी के परष्ट वहां के चांसलर बिस्मार्क ने फ्रांस को प्रोहावसाली बनाने तो फ्रांस को अलग रखने ही तुवाश्टिय इटली के साथ गुप्त संधिय की जिसमें गुटों का निर्मान किया आगे चलकर यही गुट आपस में सत्रू बने अपने देश का विस्तरबाद अन्य देशों के संकुचन को विस्थापित किया जिसके लिए युद्ध होना सवभावेक था और इस विद्ध को बढ़ते सेन अभ्यास ने और भी गति दी समाचार पत्रों की भूंका विवे ने देश के बुद्ध जीवी दारसनिक राजनी ते बहुत द्योगपती युद्ध की बकालत कर रहे थे जिसके संबन्द में भी समाचार पत्रों में अपने देख लिखते और युद्ध से पूर्वी की समस्या का समाधान युद्ध मे जब आश्टिया के राजकुमार की हत्तिया बूर्ष्टिया ने कर दी गए थी तो आश्टिया ने इसका सारा दोस सर्विया पगड़ दिया था सर्विया ने रूस ठीक है ये तो लेकिन निसकर्स और लिख देते कि सर्विया और आश्टिया तो केबल किस ने कहा इस संदर उन्हें कहा गया है कि सर्विया और अश्टिया तो केबल गोडे थे गोड़ सबार तो उन पर बाद में सबार हुए वाह अच्छा निसकर्ष दिया है ओवर आल आपका जो टोटल हो रहा है मैं एक बार लिख लेता हूँ 101020 ठीक है 102 नंबर का आपका टोटल हो रहा है आउट ओफ 150 जिसमें से आपने एक कुश्चन तीन नंबर का टेम्ट नहीं किया है और एक कुश्चन आपने छे नंबर का टेम्ट नहीं किया है 101020 और 20 और 2828 इस नंबर आपको यहाँ पर गेन हुए है जिसमें से आपने कोई भी कुश्चन नहीं छोड़ा तो ओवराल आपका 102 नंबर का है मैं आगे आपको पूरा मेंशन कर देता हूँ आगे लिख देता हूँ इससे आपको याद रहे लास्ट में ओवराल आपका टोटल केता मैं नहीं बोला 102 150 ठीक है तीन नंबर का एक कुश्चन अच्छे नंबर का एक कुश्चन आपने मिस किया तो मुझे मैसेज कर दी देगा जैसा ही है सही दागे आल दा बेस्ट फार नेक्स एक्जाम थेंक यो